दोस्तों very good morning to all of you. आज के इस शानदार वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो में पिछले दो दिनों के जितने भी मिसिंग क्वेश्चंस हैं जिनका मैं वीडियोस नहीं बना पाया हूं, उसके सारे क्वेश्चंस को इंक्लूड कर दिया गया है। तो शुरू करते हैं आज का सबसे पहला क्वेश्चन। तो क्वेश्चन बनेगा, हाल ही में इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड यानी कि आईएमएफ की आईएमएफ की मार्च 2021 की रिपोर्ट के अनुसार किस देश के पास दुनिया का सबसे बड़ा विदेशी मुद्रा भंडार है? तो हर एक देश के बारे में आपको पता है कि विदेशी मुद्रा का भंडार होता है और उस मामले में दुनिया में सबसे ज़्यादा अगर विदेशी मुद्रा भंडार है तो वो है चाइना के पास में। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा कि चाइना जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब इसमें भारत कौन से स्थान पर आता है ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि विदेशी मुद्रा के भंडार के मामले में भारत दुनिया में चौथे स्थान पर आता है। पहले स्थान पर आता है चाइना, दूसरे स्थान पर आता है जापान, तीसरे स्थान पर आता है स्विट्जरलैंड और चौथे स्थान पर आता है इंडिया। तो इंडिया का भी पोजीशन आपको याद रखना है, एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन बनेगा कि हाल ही में कौन, कौन सा देश यूएई को पीछे छोड़कर भारत का दूसरा सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता देश बन गया है। तो भारत का जितना भी तेल आता है उस मामले में दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा देश जो बना है वो तेल आपूर्ति के मामले में वो बना है अमेरिका। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा कि अमेरिका जो है ये पूरी दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता देश बना है इंडिया के लिए। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन बनेगा कि भारत की किस अंतर्राष्ट्रीय महिला तलवारबाज ने इस वर्ष जुलाई 23 जुलाई से शुरू होने वाले टोक्यो ओलंपिक्स के लिए क्वालिफाई कर लिया है। तो दोस्तों यहाँ पर पहली बार ऐसा है कि भारत की तरफ से किसी तलवारबाज जिसका नाम है भवानी देवी, तो ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा। अभी तक ओलंपिक्स के लिए भारत की तरफ से किसी भी तलवार वादक ने, तलवारबाज ने क्वालिफाई नहीं किया था। पहली बार ऐसा है कि भवानी देवी ने पहली बार टोक्यो ओलंपिक्स के लिए क्वालिफाई कर लिया है। तो ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा, भवानी देवी इसका राइट आंसर हो जाएगा। साथ ही साथ में आपको बता दूं, ये जो टोक्यो ओलंपिक्स है जिसको जापान के टोक्यो शहर में आयोजित किया जाएगा, ये 23 जुलाई से 8 अगस्त तक इसको वहाँ पर आयोजित किया जाना है। ठीक है, तो इसको आप लोग याद रखेंगे। क्वेश्चन बनेगा कि भारतीय क्रिकेट टीम के किस पूर्व कप्तान को भारतीय पेशेवर गोल्फ, जिसको बोलते हैं पीजीटीआई, के बोर्ड के सदस्य के रूप में शामिल किया गया है। तो यहाँ पर board of member, board of members के रूप में कपिल देव को शामिल किया गया है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा कि भारतीय टीम के पूर्व कप्तान जिनका नाम है कपिल देव, उनको जो पेशेवर गोल्फ टूर होता है, इंडिया का जो पेशेवर गोल्फ टूर है, उसका मेंबर जो है अपॉइंट कर दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, अगला प्रश्न बनेगा कि राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस, नेशनल वैक्सीनेशन डे प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो आंसर हो जाएगा एवरी ईयर 16 मार्च को। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा कि हर साल 16 मार्च को नेशनल वैक्सीनेशन डे मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब इसमें आप देख सकते हैं नेशनल वैक्सीनेशन डे जिसको हर साल 16 मार्च को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर हम लोग इसके दिवस को देखें तो इस दिवस को राष्ट्रीय प्रतिरक्षण दिवस यानी कि नेशनल इम्यूनाइजेशन डे के रूप में भी, के नाम से भी जाना जाता है, तो ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन बनेगा international day of action for rivers यानी कि नदियों के लिए अंतर्राष्ट्रीय कार्रवाई दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, चौदह मार्च को ये दिवस हर साल मनाया जाता है। कौन सा दिवस है? International day of action for rivers यानी कि नदियों के विकास के लिए जो एक्शन लेने का जो दिवस होता है ये हर साल चौदह मार्च को मनाया जाता है। International day of action for rivers कब मनाया जाता है? हर साल चौदह मार्च को ये दिवस मनाया जाता है। इस वर्ष ये जो दिवस है इसका थीम, ये कौन सा संस्करण मनाया गया है? तो इस बार इस दिवस का चौबीसवां संस्करण जो है इसको चिन्हित किया गया है। वर्ष 2021 की थीम क्या है? थीम हो जाएगी राइट्स ऑफ रिवर्स यानी कि नदियों के अधिकार। ये इसका 2021 के लिए थीम हो जाएगा। अब इसी से जुड़ा हुआ स्टैटिक जीके समझते हैं, जो कि नदियों की बात हो रही है। तो यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के बारे में देखते हैं। इस समय यूनियन मिनिस्टर कौन है जल शक्ति का? Gajendra Singh Shekhawat. Minister of state कौन है? वो है रतन लाल कटारिया। ये आपको याद होना चाहिए।
अगला प्रश्न इसी में बनता है कि हाल ही में एनपीसीआई के द्वारा भीम यूपीआई ऐप पर शुरू करी गई नई शिकायत निवारण सुविधा का नाम क्या है? तो हाल ही में एनपीसीआई ने जो यूपीआई से संबंधित शिकायतें होती हैं उसका निपटारा करने के लिए एक सुविधा लॉन्च करी है जिसका नाम है यूपीआई हेल्प। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा कि अगर आपको यूपीआई से संबंधित कोई शिकायत है तो आप एनपीसीआई के द्वारा भीम यूपीआई पर एक सुविधा आपको दिखेगी जिसका नाम है यूपीआई हेल्प, जिसके माध्यम से आप इसका फ़ायदा उठा सकते हैं किसी भी शिकायत के सुझाव के लिए। क्वेश्चन बनेगा कि भारत का पहला समर्पित एक्सप्रेस कार्गो टर्मिनल, इंग्लिश में समझेंगे, India's first dedicated express cargo terminal. Cargo terminal का मतलब होता है एक ऐसा टर्मिनल जहां पर सामान को लाने और ले भेजने, लाने और भेजने दोनों की सुविधा होगी, लेकिन ये जो टर्मिनल होगा इस टर्मिनल पर सिर्फ कार्गो का ही काम होगा, पैसेंजर्स का काम नहीं होगा। तो ये किस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर लॉन्च किया गया है? तो पहली बार ऐसा होगा कि इसको केम्पेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर लॉन्च किया गया है। यानी कि इस हवाई अड्डे पर एक ऐसा टर्मिनल होगा जिस टर्मिनल पर, ये जो टर्मिनल होगा इस टर्मिनल पर सिर्फ सामान को ले जा सकते हैं, ला सकते हैं, इसके अलावा पैसेंजर्स आपको यहाँ पर नहीं मिलेंगे। तो ये केम्पेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर ऐसी सुविधा को लॉन्च किया गया है। ये केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है जिसका की फ़ोटो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। साथ ही साथ में अगला क्वेश्चन बनेगा कि वेस्ट इंडीज के किस पूर्व क्रिकेटर को S J A British sports sports journalism award 2020, S J A British sports journalism award जो है इसमें बेस्ट पंडित के अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो आंसर हो जाएगा बेस्ट पंडित के रूप में माइकल होल्डिंग को सम्मानित किया गया है। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ब्रिटिश स्पोर्ट्स जर्नलिज्म अवार्ड जिसमें माइकल होल्डिंग को बेस्ट पंडित का अवार्ड जो है दिया गया है। तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, संसदीय समिति ने सरकार के पॉक्सो एक्ट के तहत किशोर की उम्र 18 वर्ष से घटाकर कितने वर्ष करने की सिफारिश करी है? तो हाल ही में <coughs> संसदीय समिति ने इसकी जो पॉक्सो एक्ट होता है उसकी जो एज है उसको घटाकर 16 साल करने की घोषणा हाल ही में करी है, इसकी सिफारिश करी गई है। पोस्को आप सभी को पता है, पोस्को का फुल फॉर्म आपसे पूछा जा सकता है, protection of children from sexual offences. जब भी बच्चों का जो सेक्सुअल ऑफेंसेस होता है उसको काउंटर करने के लिए इस एक्ट को बनाया गया था। तो इसमें जो मिनिमम एज होती है बच्चों की उसको 18 वर्ष से घटाकर किशोरों की जो आयु है उसको 16 वर्ष कर दिया करने की सिफारिश की गई है।
अगला प्रश्न बनेगा, किस खिलाड़ी ने चौबीसवें federation cup senior athletics championship की महिलाओं की 100 मीटर की रेस में स्वर्ण पदक जीत लिया है? तो आंसर हो जाएगा Dhan Lakshmi. Option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा कि चौबीसवें federation cup senior athletics championship में विमेंस की जो 100 मीटर की जो रेस है उसमें गोल्ड मेडल जीता है धन लक्ष्मी ने। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। विश्व वायु गुणवत्ता 2020 की रिपोर्ट के अनुसार विश्व में सबसे ज़्यादा प्रदूषित राजधानी कौन सी बन गई है? तो पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा प्रदूषित राजधानी बनी है इंडिया की राजधानी दिल्ली। तो ऑप्शन नंबर 20 का ए इसका राइट आंसर हो जाएगा कि हाल ही में एक रिपोर्ट जारी करी गई है, वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2020। इस रिपोर्ट के अनुसार दिल्ली सबसे ज़्यादा प्रदूषण राजधानी है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब ये जो रिपोर्ट है वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2020, इसको रिलीज़ किसने किया है? इसको रिलीज किया है IQ एयर ने। IQ एयर नाम की ये जो संस्था है इसके द्वारा इस रिपोर्ट को हाल ही में लॉन्च किया गया है। इसमें दुनिया के 30 सबसे ज़्यादा प्रदूषित शहरों में 22 शहर भारत से बिलोंग करते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। क्वेश्चन बनेगा कि हाल ही में वनवासी समागम का आयोजन किस राज्य में किया गया है? तो आंसर हो जाएगा वनवासी समागम का आयोजन जो है उत्तर प्रदेश में किया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में उत्तर प्रदेश के जिले सोनभद्र में एक कार्यक्रम ऑर्गेनाइज किया गया है जिसका नाम है वनवासी समागम। आप इसमें फोटो में भी देख सकते हैं। इस कार्यक्रम में भारत के जो प्रेसिडेंट हैं रामनाथ कोविंद, उनको चीफ गेस्ट के रूप में बुलाया गया था और यूपी के सीएम भी वहां पर उपस्थित थे। तो वहीं पर ही यूपी के ज़िले सोनभद्र में वनवासी समागम नाम से इस कार्यक्रम को आयोजित किया गया है। अगर आपसे पूछे इसके जो चीफ गेस्ट हैं वो कौन थे, तो रामनाथ कोविंद जो हैं इसके चीफ गेस्ट के रूप में बुलाए गए थे। दोस्तों आज का क्वेश्चन जिसका आंसर आपको देना है आपको दिख रहा होगा, जल्दी से कमेंट बॉक्स में इसका आंसर लिखना ना भूलें। Thank you for watching this awesome video.